तो आज हम यहाँ पर बात करने वाले लोडा ग्रुप के एक मर्जर के बारे में जिसके कारण बहुत सारे शेर होल्डर्स को भी नुकसान होने वाला है तो इस वीडियो में उस सारी चीज़े और अस्पेक्ट्स को हम लोग कवर करेंगे एक्जैक्ली क्यूं हो रहा है क्या हो बता हो तो बेसकली लोडा यहाँ पर मैक्रोटेक डव्लपर्स के नाम से यहाँ पर लिस्टेड है इनकी 2-3 सब्सेडरी जैं और कुछ यहाँ पर अधर सब्सेडरी जैं अनिस्टेड अर बेसिकली यह लोग री स्ट्रक्चर करें टू सेव दा कॉस्ट तो सेव दा मैनेज तो बेसकली अब यहाँ पर इनके साथ क्या होएगा कि यह जो कंपनी के जिनके पास शेर अब उनको यहाँ पर बेसिकली नैशनल जो है अपनी लिस्टेड कंपनी है मैक्रोटेक डवलपर्स के शेर मिल जाएंगे बट यह जो मर्जर रेशू डिसाइड किया गया है यह अगर आप देखोगे नैशनल स्टेंडर्ड ओ या फिर सनांता नगर ओ या फिर रोजलेब हो सब की यहाँ पर जो नेट वर्ट है वो नेगेटिव है रेविन्यू फरम ऑपरेशन निल है अगर आप देखोगे रोजलेब्स का वहीं पर नेशनल स्टेंडर्ड का बहुत कम ही रेविन्यू है और नेट वर्ट इसकी भी यहाँ पर नेटवर्ट जरूर पॉइटिव है बट अधर यपर मेंगेटिव है अब üz बश्रिकली कम्पनी जिसके साथ है कि रहे है इना चंट क्र्दी रहरो है जो हiserIR होगत फिर जो हो और स्थ बेसिकली अब हर company को अलग-अलग balance sheet वगरे file करना पड़ता है return बढ़ना पड़ता है वो cost कम हो जाएगी हर मैं हर company के लिए अलग-अलग CFO को appoint करना पड़ता है वो भी यहापे वो जाएगी तो इससे management भी basically free हो जाएगा ठीक है उसके अलावा अगर अपन देखें तो यह जो transferal companies है इनके पास कोई भी ongoing project नहीं है साफ साफ लिखा है company ने ठीक है इसके अलावा यहापे जो basically अभी public shareholders जो है जो transferal companies के उनको यहापे macro tech के shares मिल जाएगे अब यहापे जो ratio अगरे decide हुए थे यह काफी खतरनाक थे बट overall अगर आप देखेंगे as a company यहापे जो shareholding है वो आप कैसे देखेंगे तो इस deal से overall जो अभी macro tech में shares holders है उनका overall थोड़ा बहुत dilution होगा जिसका बहुत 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 impact होगा अब मैं आपको overall चीज़ बता देता हूँ कि यहापे क्या अभी हुआ है exactly अगर आप देखो कि इनके जो merger ratio decide हुआ है वो काफी खतरनाक है for example अप 1000 shareholders जिनके पास भी 1000 shares है उनको 8 share macro tech के दिये जाएंगे तो basically अगर आपके पास 24,000 रुपई के share है आज उसका 24.85 रुपई का भाव है तो अगर आपके पास 24,000 के share है तो आपको किवल 10,000 के share मिलेंगे basically आपकी पूरी की पूरी equity आदी कर दी गई वैसे ही अगर आपन बात कर 25% wealth ही road हो गई पिर सबसे खतरना के national standard में national standard का जो share है लगबग 10,000 रुपई के आसपास तो अगर आप देखो के उसमें 11,10,000 के जो shares है उनके against में केवल और केवल जो पैसा मिलेगा वो केवल 11,000 रुपई का मिलेगा ठीक है तो basically आप समझ गए कि किसी के पास भी अगर national standard क कि आज की तारिक में अगर या फे record date पे 1000 share है तो उनको 9 share मिलेंगे macro tech developers के और उन 9 share की जो worth है वो बहुत बहुत कम है अब मैं आपको एक और चीज clarify कर देता हूं यहाँ पे जो अभी जो record date वगए अभी तक announce नहीं हुए because इस merger के लिए basically approvals बाकी है जैसे सबसे पहले NCLT और अभी वगरे के approvals आएंगे BACNAC का approval आएगा फिर इनके regulators का approval आएगा ठीक है तो merger के बाद यहाँ पे सब सारे approvals मिल जाएंगे उसके बाद एक record date announce की जाएगी उस दिन पे जो भी यहाँ पे share hold करता रहेगा ना उसके साथ यह होगा क्या अभी आप लोग इससे निकल सकते ह उसकी जो already tricks हम लोग ने बहुत सारी companies में बताईए DHFL में भी बताई थी अभी हमने TTML का भी जब वीडियो बनाया था एक दिन पहली हम लोग ने बोल दिया था कि TTML यहाँ पर एक pump and dump story हो सकता है और उसके बाद से लगातार वो गिर रहा है तो आपको कैसे क्या करना है basically 10 बज़े तक अगर आप order डालेंगे तो basically आपके shares बिगने के chances ज्यादा होंगे यह पूरी-पूरी strategy आप i button दबा के हमारा TTML वाला वीडियो देख लिजिएगा वहाँ पर आपको इस सारी चीज़े समझ आ जाएगी अब अगर आप यह लोग जो सारी चीज़े हुई है तो 20,000 क्रोड का market capitalization हो गया था because of infrequent trading because अगर infrequent trading का मतलब समझे कि यहाँ पे basically जो company में trading हो रही थी वो basically fair value पे नहीं हो रही थी और उसकी volumes इतनी ज्यादा नहीं थी अगर अपन देखेंगे national standard के अंदर 75% यहाँ पे जो stake है वो promoters के पास है ठीक है तो अगर आप ऐसे समझें तो अब केवल 25% share market में रह गए तो इससे क्या अदा है basically कम share होते है तो यहाँ पे इसकी basically demand बढ़ जाती है कोई भी चीज़ कम होते है तो इसकी demand बढ़ जाती है फिर price automatically बढ़ती है जैसे थोड़े time पहले आपने देखा होगा oxygen की कमी हो गई थी तो उसकी एकदम से price shoot up हो ग investments रह गए है ठीक है और यह overall entity का कितना percent बेंता है जो मैं मेला macro tech है उसका केवल 0.1% यहाँ पर equity based का formation होता है जो अपने share holding pattern में भी देखा तो इस तरह की companies से आपको दूर रहना है वही पर अगर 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 आपन national standard की थोड़े बाद financials भी देखते है तो basically अगर आप देख one का है वहीं पर जो company का PE ratio बेटता है वो भी काफी ज्यादा है पी रेशो आपनी लॉस्मकिंग होने कारण यहाँ पर पी रेशो नहीं आ रहा है यह रापी रेशो जो है करीबन 9.68 का है आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा trap था और इसकी शेप राइस के अगर आप history देखो तो उतना आपके लिए बैतर होगा अगर आपन इनका business देखे तो कोई भी business नहीं है करोड में भी इनका revenue नहीं आ रहा है इनका जो main revenue आ रहा है वो other income से आता है कोई company का business नहीं company ने खुद ही बोल दिया ठीक है last अगर आप देखोगे तो sales growth आप यहाँ पर देख सकते हो कु चीज़े हो रही है वहीं पर last year March 21 में इनका negative cash flow भी था तो इससे अपने को पूरा समझा रहा है कि यह बिल्कुल penny stocks से इनसे हमेशा दूर रहना चाहिए मैं हर बार बोलता हूं लोगों को की penny stocks से बिल्कुल बिल्कुल दूर रही है इसमें क्यों होता है कि 10 में से एक चलता ह है ठीक है और अपन लगाते हूं उस एक में जिसमें पक्का पक्का नुकसान होने वाला होता है या फिर उस टाइम अपन ऐसे टाइम पर गुस्ते हैं कि यहां पर लोग बाग ट्राप हुदाते और penny stock को basically operator चलाता है और retailers पर थोप देता है you will never know कि कब से आज यहां पर कोई सकते हैं जो मेक्रोटेक डवलपर से उसमें भी लगा सकते इन सब में लगाई न आपको क्यों penny stocks में जाना है जहां business ही नहीं है आज TTML है उसको कोई business ही नहीं है फिर भी अपन लोग बाग उसको खरीद रहें कि उनको लग रट जो टाटा का सूपर है पाएगा वो उस company में और यहां पर केवल operator का फायदा करना तो इस तरीके के यहां पर tactics use के जाते ओवराल अभी आपको जल से जल निकलने पड़ेगा अच्छा यह recorded जो मैंने बताई वो कब तक announce होगी तो अभी कम से कम एक दो महीने लग जाएंगे बट लगातार अब इसमें यहां पर lower circuit ही लग लगने लगे अब अपर यहां पर रुख जाते नहीं तो वापस आप फज जाएंगे तो यह सारी चीजे थी इनसे दूर रहना चाहिए बाकी हमेशा अपनी मैं तो एक ही चीज बोलूँगा कि capital protection is much more important than capital appreciation ठीक है तो बड़िया बड़िया कमने में पैसा लगाई है और प्ल